आज हम सुरन, जिसे जिमीकंद भी कहते हैं, एलिफेंट याम भी कहते हैं, तो सुरन के बारे में हम जानकारी लेने वाले कि इसे किस तरह आप लगा सकते हैं अपने घर पर। तो जहाँ पर ज़्यादा पानी जमा होता है ऐसे मिट्टी में इसे न लगाए, जहाँ पानी आसानी से निकल जाता हो ऐसे ही जगह यहाँ लगाइए। तो आप इसे फरवरी मार्च में भी लगा सकते हैं, या तो आप जून जुलाई में भी इसे बरसात के पहले लगा दीजिए। लगभग छः से सात महीने में यह आपका तैयार हो जाता है। तो आप इस तरीके के जो बड़े वाले गमले रहते हैं इनमें भी आप लगा सकते हैं। जैसे घर पर आपको कुंडियों में लगाना हो तो आप लगाइए, या तो आप डायरेक्टली मिट्टी में लगाइए। तो मिट्टी में आपको जब एक बाय एक फीट का आप जब गड्ढा खोदेंगे तो आप उसमें यह सुरन लगा सकते हैं। इस तरीके के अंकुरन हो जाते हैं बरसात के पहले भी, तो ये आप फरवरी मार्च में भी लगा सकते हैं। अभी जैसे हम बरसात में लगा रहे जुलाई महीने में, तो एक बाय एक फीट का गड्ढा खोदिए, उसमें आप गोबर खाद मिला दीजिए। और यहाँ जब आप लगाते तो आप फंजीसाइड के घोल में 20 मिनट तक इसे डुबा के रख सकते हैं। फंजीसाइड के घोल में इसे 20 मिनट तक अगर हमने डुबा के रखा तो किसी भी तरीके की फफूंदनाशक जो बीमारियां होती है वह नहीं होंगी, और जो हमने कंद लगाया यहाँ जिंदा रहता है ज़मीन में। तो जैसे आपने 20 मिनट तक इसे डुबा के रखा, एक घंटे तक भी आप रख सकते हैं इस सूरन को फंजीसाइड के घोल में, और उसके बाद में आप सुखाने रखिए और फिर दूसरे दिन आप इसे लगा सकते हैं। गड्ढा खोदना है, गोबर का खाद मिक्स करिए और लगा दीजिए। तो इसमें अलग-अलग वैरायटी साइंटिस्ट लोगों ने डेवलप की है। गजेंद्र करके एक वैरायटी है, श्री पद्मा करके भी एक वैरायटी है जो बहुत ही अच्छी होती है। तो अलग-अलग एरियाओं में अलग-अलग आपको इसके वेराइटीज़ मिल जाएंगे। देसी वेराइटीज़ भी अवेलेबल है। और लगभग छः से सात महीने में यहाँ परिपक्व होता है। जब पौधा पीला पड़ जाता है तब आप समझ सकते हैं कि यहाँ सुरन का पौधा मैच्योर्ड हो गया है। आप उसकी हार्वेस्टिंग कर सकते हैं और आप ज़मीन से खोद के सुरन निकाल सकते हैं। और इन्हीं कंद का आप फिर से अगर ज़मीन में लगाएंगे तो आप बीज के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से आप सुरन के पौधे बड़े कर सकते हैं। जो आप हरा कलर का जो पौधा देख रहे हैं वीडियो में, तो इस तरीके के पौधे बड़े हो जाते हैं। बरसात के मौसम में पानी कम देना पड़ता है और अक्टूबर नवंबर में यहाँ जैसे आपने लगा दिया हो इधर बरसात के पहले, तो अक्टूबर नवंबर में यहाँ तैयार हो जाता है हार्वेस्टिंग के लिए। पौधा पीला पड़ता है, आप निकाल लीजिए ज़मीन से।
और आपको जो यह बीज लगाना है तो यह लगभग 250 ग्राम से लेके 500 ग्राम, आधा किलो तक का ही आप यहाँ बीज के तौर पे आप सुरन लगाइए। जो आपको हमने साइज़ दिखाया था वहाँ 200 से 250 ग्राम का था। तो यहाँ आप कंद लगाइए। तो आपको यहाँ पर अपने हिसाब से आप खाद भी डाल सकते हैं, जैसे कि डीएपी भी डाल सकते हैं, यूरिया भी डाल सकते हैं, पोटैश भी डाल सकते हैं।
जो बड़े वाले कंद रहते हैं सुरन के तो वहाँ ऐसे टुकड़े करते हैं चार। और उसके बाद में इस तरीके से चार टुकड़े करने के बाद में ऊपर के भाग में जो अंकुरन है, वहाँ से हर इसमें से अंकुरन निकलता है। और इसके साथ में ही इसे सूखने के लिए रख देते हैं और लकड़ लगा देते हैं। जो लकड़ी की लकड़ है, राख लकड़ी की तो वहाँ लगा देते हैं और उसके बाद में इसे ज़मीन में लगा दिया जाता है। आप इसकी खेती भी कर सकते हैं जिसमें कम बीमारियाँ आती है, सिर्फ आपको पानी जमा नहीं रहना चाहिए, यह आपको ध्यान रखना है। आप चाहे तो इसे घर पर जो रिजेस एंड फरोज नाली वाली जो मेथड रहती है जिसमें आप मिट्टी ऐसी जमा करते, वहाँ पर भी यहाँ कर सकते हैं और उसमें भी आप लगा सकते हैं नाली वाली मेथड में। साथ में जब भी आप यह पौधा लगाते हैं तो ऊपर में आपको जो धान का जो डंठल रहता है उससे यहाँ झाग दिया जाए ताकि सूरन बड़ा हो। साथ में आप इसके साथ में हल्दी की भी फसल साथ-साथ में ले सकते हैं। और पानी आपको बरसात के मौसम में बहुत ही कम ही देना है, क्योंकि पानी ऑलरेडी ऊपर का आता है आसमान का। और उन्हाले के इसमें आप लगाते जैसे कि फरवरी मार्च में, तो आपको उन्हाले के मौसम में पानी देते रहना पड़ेगा। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है।